नरेंदर मोडी इस मुल्क में तारिख लिखना चाते हैं। क्या तारिख लिखना चाते हैं। कि मैंने इस देश को गांधी अंबेट करके देश को मैंने हिंदु राष्ट बना दिया। 22 जन्वरी की बुन्याद 6 डिसंबर 92 को रखी गई 22 जन्वरी की बुन्याद 86 में ताले खोल कर रखी गई 22 जन्वरी की बुन्याद GB5 ने रखी थी इसलिए तारिखी दिन है आज मुल्क के 17 कोड मुसलमान भारत के वजीर आजम पर इतिमाद बरुसा नहीं करते 600 साल की महरूली की मजजिद पर बागार को नोटिस दिये आपने डेमालिस कर दिया 1991 के प्रेसिज और वर्शिप आट पर क्यों नहीं बोलते आप लोग मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि मुझे मैं अपने बच्पने में जब हिस्वी पढ़ता था तो मैंने एक स्टैचू की फोटू देखी थी प्रीस पिंग आफ मोहिंजदारो ऐसा लगता है कि वह इसा ही लग रहा है कि परदान मंतरी नहीं है बलके पुजारी समराड बन चुके हैं वो और मैं क्यूं कह रहा हूं कि हमारे सदर जमूरिया ने कहा था कि 22 जनवरी एक तारीखी दिन है बिलकु तारीखी दिन है 22 जनवरी की बुनियाद 6 डिसमबर 92 को रखी गई 22 जनवरी की बुनियाद 86 में ताले खोलकर रखी गई 22 जनवरी की बुनियाद जी बी पंट ने रखी थी इसलिए तारीखी दिन है और तारीखी दिन इसलिए भी है कि सर इसी आईवान में 16 डिसमबर 1992 हमने एक रिजूलूशन पास किया था आप बचाईए कि आज इस मुल्क में चाहे कोई सेकुलर पार्टी का हो या जो भी हो वाले सब सेकुलर है बुरा मैं हूँ किसी महमत नहीं है कि 6 डिसमबर की बात की जाए और वो तारीखी दिन इसलिए भी एसलिए इनसाफ करने वालों में एक इनसील्टी के चेर्मेन एक गवर्नर और एक नामज़स सुदा रुकने पहरलिमान बैठे वे थे अब आप बताईए मेरे पास बचा क्या है बचा ये है कि आर्टिकल 32 बचा है जिसको बाबा सब एमबेट करने दिया आज मुल्क के सत्रा कोड मुसल्मान भारत के वजीर आजम पर इतिमाद भरोसा नहीं करते बिलकुल नहीं करते बता रहा हूँ खुल के कह रहा हूँ अगर आप आर्टिकल 32 का ड्यू प्रोसेस ही खतम कर देंगे तो फिर मेरे पास क्या बचेगा सर क्या बचेगा मैं तो यह खड़े होकर वो सुप्रीम कोड के माया नाज बेबाग वकील दुशन डवे की तरह तो नहीं कह सकता मुझे आज भी रूल आफ लाव में भरोसा है मुझे आज भी खानून पर सम्विधान पर भरोसा है मगर ड्यू प्रॉसस तो फॉलो होना चाहिए ड्यू प्रॉसस फॉलो नहीं हो रहा एक तारीखी दिन 22 जन्वरी था एक तारीखी दिन 31 जन्वरी था सर राग के अंधेरे में अपील किये बगएर आप आरे लेकर रास्ता खोल देते हैं क्या पेखाम दे रहे हैं सर 600 साल की महरोली की मजजिद को बगएर को नोटिस दिये आपने डिमालिश कर दिया मैं जिमेदारी के साथ कह रहा हूँ कि भारत के पधान मंतर और उनकी सरकार भारत के मुसलमानों से उनकी सनाख को चीनना चाहते हैं आजमेरी के आस्ताने पर चादर भी चाहिए मगर आप जो चादर मुझसे चीनना चाहरें मेरी मस्जिद है आप हर मस्जिद को चीनना चाहते हैं आप बताएए सत्रा को और मुसलमानों को क्या पेखाम दे रहे हैं आप कि आप हर मस्जिद को चीन लेंगे मुझसे फिर मेरा फिर मेरा उजूद किस माने रखता है मेरा शनाख क्या माने रखता है रूल अफ लॉग क्या माने रखता है अच्छा 1991 के प्लेशिज और वर्शिप आट पर क्यों नहीं बोलते हैं आप लोग अरे इस देश को आजादी मिली 47 में सम्विधान मिला हमको बाबा साब अम्बेट करका बराबरी का उससे पहले तो राजा रजवाले थे जमूरियत नहीं थी लोग तंतर नहीं था मगर आप उसको उस बारे में लेगे जाए पहरे 500 साल आगे क्या होगा बताइए आप किसी एक सिविलाइजेशन सर असा अंग्रेजी में किसी नहीं का था सिविलाइजेशन केनाट बी री रिटन बाई हेटरेट इस सी केनाट बी करेक्टेट बाई डेमॉलीशन आप यह नहीं कर सकते और मैं उम्मीद करता हूँ कि जब मौरिक तारीख लिखेगा नरेंदर मोडी इस मुल्क में तारीख लिखना चाते है क्या तारीख लिखना चाते है कि मैंने इस देश को गांधी अंबेट करके देश को मैंने हिंदू राष्ट बना दिया मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे भारत के हमारे हिंदू भाई देश के बधान मंत्री की सोच को नाकाम करेंगे उन पर है अब देखते हैं क्या होता है